एक ऐसा पुलिस वाला जिसके नाम से गुंडे थर थर कापने लगते हैं और बासी रोटी को खाने से क्या होता है? और क्या आपने दुनिया का सबसे बड़ा मच्छर देखा है? नहीं तो देखने के लिए बने रहें आज की वीडियो के साथ एक गम अंतर अब इस मच्छर से मिलिए इसका नाम है टॉक्जोर आइंटिटीज और इसके खाइशत ये है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा मच्छर है इसके स्विशाल काय आकार की वज़े से ही इस मच्छर को एलेफेंट मॉस्कुटो भी कहते हैं इस मच्छर का डंग किसी सुई की तरह ही बहुत नोकिला और आकार में काफी बड़ा है जिसे देखने भर से ही कोई पी डर जाएगा अब जरा सोचे कि इसके काटने से कितना दर्द होता होगा लेकिन डर ये नहीं क्योंकि ये मच्छर इंसानों का खूर नहीं पीते और ये अपना पेट का अब्रोहाइट्रेट रिच मेटीरियल्स को खा कर ही भरते हैं जिसमें फूल, शेहत, कच्रा और सड़ी हुई चीजों का रस शामिल है मिलिये रवी मंजारी से जो इंडिया के पहले पुलिस मैन होने के साथ साथ एक इंटनेशनल बॉडी बिल्डर भी है रवी महराष्ट पुलिस में नौकरी करते हैं और अपनी पॉलार जैसी बॉडी के दम पर इंटरनेट पर च्छाय रहते हैं रवी अपनी बॉडी बिल्डिंग के करियर में बहुत से खिताब भी हासिल कर चुके हैं और जब ये पुलिस की वर्दी पहन कर सडकों पर निकलते हैं तो लोगों की इन पर से नजरे नहीं धटती और गुंडे तो इनके नाम से ही धर-धर कापने लगते हैं रवी को बॉडी बिल्डिंग का इतना शौक है कि ये एक दिन भी जिम मिस नहीं करते और डूटी से फ्री होते ही घर जाने से पहले जिम में जाकर कसरत करना पसंद करते हैं अगर देश के सभी पुलिस वाले इनके जैसे बन जाये तो शायद ही कोई चोर सपने में भी कभी चोरी करने की सोचेगा ऐसे कमाल की बॉडी के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तो आप सभी ने भी सुना होगा कि बासी रोटी को खाने से हमारे श्रीर को बहुत फायदा होता है और ये कई तरह की बीमारियों को दूर करने में भी सक्षम है लेकिन फिर भी हम सभी से खाने से हमेशा बचती ही है आपको बता दू कि ठंडे दूद के साथ बासी रोटी को खाने से ब्लड प्रेशर के समस्या को दूर किया चा सकता है सुबह के वक्त दूद के साथ बासी रोटी को खाने से स्विवर लेवल को मिंटेन करने में भी आसानी होती है इस के लावा पेड़ से जोड़ी समझाय जैसे कि Acidity में भी Pasity Rooty को खाने से काफी फाइदा होता है और तोहर सेहत बनाने के लिए भी कई fitnes center में exercise के साथ Pasity Rooty को खाने की सलाब भी दी जाती है आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि पेड़ों की ये बीमारी एक पेड़ से दूसरे पेड़ तेक भी ट्रैवल करती है दरसल ये एक तरह का बैक्टीरिया होता है चो किसी वज़े के चलते अंदरूनी तोर पर कमजोर हो चुके पेड़ को अपनी चपेड में ले लेता है और उनके वेकास को पूरी तरह से रोख लेता है इतना ही नहीं क्राउन गास बीमारी से ग्रसीद पेड ऑक्सिजन देना भी बंद कर देते हैं दोस्तों क्या आपको पेड़ों में होने वाली इस बीमारी के बारे में बता था मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताएं सूरज इतना गरम है इसकी गरमी इससे 150 मिलियन किलोमीटर दूर धरती तक भी बड़ी ही आसानी से पहुँच जाती है और सिर्फ पहुचती ही नहीं बलकि इसकी गरमी से समस्क संसार का क्या हाल होता है ये तो हम सब जानती ही है और हमारे अंत्रिक्ष में तो सूरज के जैसे ऐसे बहुत सारे तारे मौझूद है जिनकी गरमी से पूरा अंत्रिक्षी जल कर भस्म हो सकता है तो ऐसे में मन में एक सवाल जरूर आता है कि इन सब की इतनी गर्मी के बावजूद भी हमारा अंतरिक्ष धंडा क्यों है जब उसी अंतरिक्ष में मौजूद सूरज से इतनी दूर धरती तक भी इसकी गर्मी का असर होता है तो हमारा अंतरिक्ष इतना ठंडा कैसे हो सकता है कि वहाँ निकलते ही, स्पेस्क्राफ्ट तक पर भी बर्ग जमने लगती है पर हाँ बाकी के प्लैनेट्स जैसे की धर्दी पर इनके किरने टकरा कर उनमें अब्जॉब हो जाती है जिसके चलते हमें गर्मी का एहसास होता है कीवी नाम के इस फल को तो आपने जरू खाया ही होगा ये फल इतना गुणकारी है कि इसे न्यूजिलेंड में तो राष्ट्रे फल ही घूशिक कर दिया गया है आपको शायदी बात पता नहों कि इस फल को दुनिया का सबसे ताखतवार फल माना जाता है ये हमारे शरी के लिए कई जरूरी तरह के एंटी आक्सिडेंट और विटामिन से युक्त होता है इसे खाने से इंसान की इम्यूनिटी बहुत ज्यादा बर जाती है साथी ये आगों के दुनली हो चुकी रोश्णी को भी बढ़ा देता है इतना ही नहीं ये हमारे digestive system को दुरूस्त बनाने के साथ साथ दिल की बिमारियों को भी दूर रखता है कीवी ब्लड प्रेशर को भी संतुलित रखता है ये हमारे शरीर में ब्लड ट्लोटिंग नहीं होने देता साथी ये अस्तमा की बिमारे से भी हवे बचाता है कुल मिलाकर ये फल हमारे शरी को हर तरह की विमारियों से बचाता है इसलिए इस फल को अपनी डायेट में शामिल जरूर करें जरा सोचो एक ऐसी दुनिया के बारे में जहां के लोग राजनी थी पैसे और धर्म से कोसो दूर होकर एक दूसरे के साथ मिलचुल कर रहते हैं वैल इसके तो कलपना करना विगटिन है लेकिन कमिल नाडु में स्थित और विल्ली नाम की इस जगह पर ही सब होता है यहां के लोगों को धर्म राजनी थी और पैसे से कुछ मतलब नहीं 1968 में फ्रांस से आए एक महिला मिराल पासा ने इस जगह के स्थापना की थी वो एक ऐसी दुनिया का निर्मान करना चाहती थी जहां पर इंसानों को सिर्फ इंसानियत से मतलब हो फिर वहां पर अलग अलग देशों से आकर कई लोग पस्ते लगे और आज यहां पर अरीब दीर हजाल लोग रहते हैं यहां पर एक ऐसी शांति का माहोल है जो दुनिया के किसी और कोने में देखने को नहीं मिलता यहां के लोग अपने सभी कामों को साथ में मिलकर करते हैं और आपस में किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं रखते दोस्ते यह थे कुछ अमेजिंग पैक्ट्स इन में से कौनसा फेक्ट आपको सबसे जबरतस्त लगा कॉमेंट्स में जिरू बताएं आज का वीडियो हम यही बनाएंड करते हैं उम्मीद आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक जरू करें और अपमें दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें मिलते हैं का और धमाकिदार वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखिए धन्यवाब